दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Loan माफ कैसे होता है। जो आप लोग टाइटल और थंबनेल यहाँ पर देखकर आए होंगे हमारा वीडियो देखने, तो जाहिर सी बात यह है कि आपने भी कहीं ना कहीं से Loan लेकर रखा है, Nbfc एप्लीकेशन से Loan लेकर रखा है या बैंक से Loan लेकर रखा है। तो आपको सही मैं जानकारी देने वाला हूं इस वीडियो में। बाकी आपको ये करना है, इस वीडियो को पूरा कंप्लीट तक वॉच करना है, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना है यदि सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो। तो काफी सारे लोग ये बोलते रहते हैं कि भाई 20 लाख से Loan लेने वालों की मौज हो गई, 10 लाख का Loan माफ, तो तरह तरह की चीजें मतलब कि क्या सच में यहाँ पर होती है या नहीं होती है। बेशक जो भी आप लोग देख रहे हैं हमारा टाइटल ठीक है, टाइटल आप लोग देखकर आए होंगे, तो यहाँ पर ये गौर करने वाली बात है कि आप लोगों को रियलिटी आज बताने वाला हूं। इस वीडियो के माध्यम से आप सभी लोगों को बताने वाला हूं कि एक्चुअली में कैसे Loan माफ होती है, कैसे नहीं होती है, क्या सब कोई के Loan माफ हो जाती है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में सब चीज आपको पता चलेगा। बाकी आपको ये करना है, इस वीडियो को पूरा कंप्लीट तक वॉच करना है, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं कि काफी सारे लोग मतलब कि क्या होता है कि Loan ले लेते हैं, उन उनको मतलब कि जरूरत होती है भाई Loan लेने के लिए, तो जाहिर सी बात है वो Loan ले लेते हैं, कहीं से उनको रास्ता नहीं मिलती है, इसी वजह से Loan ले लेते हैं। तो लास्ट में क्या होता है ना कि उनको चुकाने के लिए पैसा नहीं होता है। चुकाना तो वो लोग चाहते हैं लेकिन उनके पास पैसा नहीं होता। लेकिन 1-2% क्या है, रेयर केस है कि जो लोग Loan लेकर चुकाना नहीं चाहते हैं, तो वो केस आप लोग देखना चाहते हैं तो जो जो भगौड़े हैं, जो जो हमारे देश का पैसा लेकर, जो जो हमारे देश से Loan लेकर भाग चुके हैं हमारे देश से, वो आज, आज भी मतलब कि सुरक्षित हैं, आज भी आराम से खाते हैं पीते रहते हैं। लोग यही सवाल उठाते रहते हैं कि उनके पास क्यों नहीं बैंक जाती है, हमारे घर पर क्यों बैंक आ जाती है, चाहे Nbfc एप्लीकेशन आ जाती है। तो दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं वो लोग बहुत नामचीन लोग हैं, जो जो लेकर भागे हैं बहुत नामचीन लोग हैं। यदि आप पैसा लेकर भाग कर देखिए, आप पैसा लेकर कहीं भी किसी कोने में आप भाग कर देखिए, आप पकड़े जाइएगा। यहाँ का पुलिस नहीं जाएगी, यहाँ का पुलिस भी जाएगी, चाहे यहाँ से मतलब खबर कर दिया जाएगा आ, उस देश में भागा है तो उसको पकड़ो भाई साहब, लेकिन वहां पर तो आराम से मतलब कि रह रहा है। आपको पता होगा किसके बारे में हम बात कर रहे हैं। बहुत सारे लोग हमारे देश से काफी ज्यादा मतलब कि Loan लेकर भाग चुके हैं हमारे देश से।
तो उसको बैंक क्यों नहीं रिकवर करते? क्योंकि आपको बता देना चाहिए, बता, बता तो दिया भाई साहब कि वो लोग बहुत पावरफुल लोग हैं और क्या है कि उनके पास बैंक नहीं जाती है। यदि हमारे देश में भी बैठे हैं जो बड़े-बड़े Loan लेकर बैठे हैं, उनके घर पर क्यों नहीं जाती है? आप लोग तो सवाल करेंगे तो उनके घर पर नहीं गई और हमारे घर पर आ जाती है। तो हमारे घर पर इसलिए आ जाती है ताकि आपके पास पावर नहीं है, आपके पास पावर नहीं है, आपको कोई जानता नहीं है, आप पॉलिटिशियन नहीं है, आप एमएलए नहीं है, विधायक नहीं है, चाहे सीएम के करीबी आप नहीं है कि आप पैसा लेकर बैठ जाइएगा। चाहे आप मतलब कि पावर आपके पास नहीं है तो सोच रहे हैं कि भाई उनके घर पर नहीं गया, हमारे घर पर आ गया, तो इसीलिए ना आ गया, आपके पास पावर नहीं है, आपके पास ये नहीं है, तो आपके घर पर आएगा ही आएगा। वो लोग रिकवर किससे करते हैं? देखिए कोई भी चीज होता है, कोई भी चीज देखिए, जिसके पास पैसा है तो उसी के पास पावर है भाई साहब, जिसके पास पैसा नहीं उसके पास पावर नहीं है। तो एग्जाम्पल ये देने की जरूरत नहीं है कि वो पैसा लेकर भाग गया है, वो पैसा उसे रिकवर नहीं हो रहा है तो हमसे क्यों रिकवर कर रहे हैं रिकवरी एजेंट। आपके घर पर रिकवरी एजेंट आएंगे, रोज आएंगे और आपको ब्लैकमेल, आपको हरासमेंट वो करेंगे। तो बेहतर आप लोगों को यही रहेगा, यही मैं सलाह देना चाहता हूं। जो भी लोग अभी तक वीडियो देख रहे होंगे, आ, आपके मन में डाउट होगा कि भाई टाइटल तो सेम ही ऐसा लिखा है कि कर्ज माफ हो जाएगा, लेकिन वीडियो में कुछ और बोल रहा है। तो भाई ऐसा करना पड़ता है, रियलिटी आप सभी लोगों को दिखाने के लिए यहाँ पर करना पड़ता है भाई साहब कि एक्चुअली में क्या रियलिटी है और क्या कहाँ तक सच्चाई है। तो कहने का मतलब ये है कि आप पैसा नहीं दीजिएगा तो आपके घर पर आएंगे रिकवरी एजेंट आएंगे, तब तक पैसा नहीं, तब तक वो लोग रिकवरी एजेंट आपके घर पर आते रहेंगे। आपका सिक्योर Loan है, आपका गारंटर, आपका घर कागज जो भी लगा हुआ है उसमें, तो आपका घर को नीलाम कर सकता है वो लोग, आपका घर को बेशक वो लोग नीलाम कर सकता है और आप पर कई धारा भी लग सकती है, जो जो धारा यहाँ पर बना है, धोखाधड़ी का, चीटिंग का, आप पर लग सकता है। तो बेहतर ये रहेगा कि आप लोग सेटलमेंट का बात कीजिए, बैंक में बात कीजिए, बैंक के मैनेजर से बात कीजिए, उसको बोलिए कि कुछ आपको दे देंगे पैसा और हमारा पैसा सेटलमेंट करा दीजिए।
बीस परसेंट पर या तीस परसेंट पर, इतने में आपका सेटलमेंट हो जाएगा। तो मेरा आपसे यही संदेश है कि आप लोग सेटलमेंट करा लीजिए। आप लोग एग्जाम्पल मत देखिए कि भाई वो पैसा उसके घर पर नहीं जा रहा है, विजय माल्या घर पर रिकवरी एजेंट नहीं जा रहा है, नीरव मोदी के घर पर रिकवरी एजेंट नहीं जा रहा है, वो पैसा नहीं दिया तो हमारे साथ क्या ही कर सकता है। तो आप विजय माल्या हैं, आप नीरव मोदी हैं, आप बताइए, आप विजय माल्या हैं कि नीरव मोदी हैं, आप बताइए। उतना पैसा है, उतना पावर है, पता है ना कि विजय माल्या कौन था, सबको पता है भाई साहब। तो वहां पर ये गौर करने वाली बात है कि उनके पास पावर है भाई, पैसा है, उसके घर पर नहीं जाएगा रिकवरी एजेंट। क्यों जाएगा रिकवरी एजेंट भाई, क्यों जाएगा रिकवरी एजेंट? क्योंकि उसके, उसके पास पावर है, कुछ भी करवा सकता है उनके साथ। अब बाकी रिकवर करेगा तो आप लोगों से करेगा और हम लोगों से करेगा। जो जो बीच वाले हैं, जो जो मिडिल क्लास वाले लोग हैं, उनके साथ रिकवर होगा और गरीब लोगों के साथ रिकवर यहाँ पर होगा, ना कि स्टैंडर्ड वाले के साथ मतलब कि रिकवर होगा। उनके घर पर तो जाएगा ही नहीं सब। आप ही देख लीजिए ना कितना कितना लोन, कोई बताएगा थोड़ी नहीं, कोई बताएगा कि हमने लोन लेकर रखा है, लेकिन उनके घर पर नहीं जाती है। ये नहीं आप देखते हैं कि जो जिसके पास पावर होती है, जिसके पास पैसा होती है, तो वो उसका कोई भी काम चुटकियों में हो जाता है। पुलिस उससे सवाल जवाब नहीं करती है, सरकार उससे सवाल जवाब नहीं करती है। यदि आप जाते हैं काम कराने तो आपको चक्कर लगाना पड़ता है, कोर्ट का चक्कर लगाइएगा, कचहरी का चक्कर लगाइएगा, ब्लॉक का चक्कर लगाइएगा, बैंक में यहाँ तक चक्कर आप लगाते रहिएगा। वो बोलेगा उस काउंटर पर जाओ, वो बोलेगा उस काउंटर पर जाओ। लेकिन बैंक में कोई रईस आदमी आ जाए तो सबका काम छोड़कर उसका काम होगा, ना कि आपका काम होगा। तो कहने का मतलब ये है कि भाई आप लोग सेटलमेंट करा लीजिए, बाकी <coughs> कोई गुंजाइश नहीं है। बाकी जो सरकार का स्कीम निकलता है तो जरूर हम अपडेट कर देंगे, ऐसे तो निकलता नहीं, आपको पता है भाई साहब। सरकारी काम के बारे में आपको नॉलेज है कि भाई कितना सरकारी काम ये होता है, कितना क्या होता है, कितना होता है, कितना नहीं होता है, आपको पता है यहाँ पर। तो मेरा आपसे यही अनुरोध है कि आप लोग सेटलमेंट करा लीजिए, बाकी आप लोग इस ये सब के चक्कर में ना पड़िए कि भाई लोन आपका माफ हो जाएगा, कर्ज आपका माफ हो जाएगा। कर्ज आपका माफ होने वाला नहीं है, आपको बता देना चाहता हूं। आपको पैसा देना पड़ेगा, ऐसे पैसा वो नहीं देगा। ऐसे कैसे कर्ज माफ हो जाएगा आप बताइए ना।
ऐसे कैसे कर्ज माफ हो जाएगा? इतना सारे लोन जो लेकर बैठे हैं वो तो सब कोई लोन ले लेगा, आप बैठ जाएगा घर पर, बोलेगा कि भाई कर्ज माफ हो जाएगा, दो साल में तीन साल में कर्ज माफ हो जाएगा, वो तो सबका कर्ज माफ हो जाएगा। इसमें बैंक चलेगा कहाँ से, आप बताइए? बैंक चलेगा कभी भी? नहीं ना चलेगा बैंक, और सब लोग लोन लेने लगेगा। आप ही बताइए ना, हम ही जाकर ले लेंगे, आप ही ले लीजिएगा। पैसा किसको काट रहा है आप बताइए? पैसा किसी को काट रहा है? किसी को नहीं काट रहा है। जो जाएगा, जो जिसका लिमिट मिलेगा, एक लाख का मिलेगा, कोई नीचे है किसी का दस लाख का मिलेगा, बीस का, पचास का, एक करोड़ का, सब लोग लोन लेकर बैठ जाएंगे घर पर। अब बस अपना सोचेंगे कि भाई सरकार कर्ज माफी कर देगी तो क्या जरूरत है पैसा, सब लोग लोने पर काम हो जाएगा। तो कमाना किसको पड़ेगा भाई? जहाँ बैंक ही मतलब दिवालिया हो जाएगा, खाली हो जाएगा पूरा पैसा। तो कर्ज माफ नहीं होगी। आप सेटलमेंट जाकर करा सकते हैं, आप जाकर सेटलमेंट करा लीजिए। बाकी जो ये खबर आप देख रहे हैं, खबर पर बिल्कुल भी आपको भरोसा करने वाली आ, कोई भी बात नहीं है, बेबुनियाद ये सब है, समझ गए। तो सेटलमेंट जितना हो सके उतना जल्दी करा लीजिए, नहीं तो इंटरेस्ट बढ़ते जाएगा। इंटरेस्ट छोड़िए ना, दिक्कत होगा आप ही के साथ, जो अभी अभी झेल रहे हैं, अभी अभी दिक्कत काफी ज्यादा हो जाएगा आपके साथ, क्योंकि आपके घर पर जाएगा, धमकी देकर जाएगा, नहीं दोगे तो ये करेंगे वो करेंगे, फलाना ढिमकाना, कल बाइक उठा लेगा।